वेल्कम टू कीटू सक्सेज दोस्तों आज की वीडियो में हम थ्योनिन थ्यर्म के बारे में पढ़ेंगे और दोस्तों इस पर एक कोश्चन भी करेंगे जो जिससे आपको एक तोटल किलियर हो जाएं और दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं ख्यारम कि ढूसरों थैने ठीन ध्यर्म तो यसे एसा कोई परिपात दिया रहे गा कि इक सर्कृत इस तरह से रहेगा और हमको एक बोल्टे सोर्स जैसे कोई सर्कृत गाए इसमें एक बॉल्टे सोर्स और इतने सारे रिजिस्टर लगे हुए हैं ले इसको हम एक बॉल्टे सोर्स और एक रेजिस्टर और एक लोड रेजिस्टन्स जो यहां पर है उसको कनवर्ट करके एक्क्यूएलेंट सर्केट में बदलते हैं जैसे उस तो ऐसा बदलते हैं इसे एक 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 रिजिस्टेंस और एक लोड रिजिस्टेंस में बदलेंगे यह आपका इसको बोलते हैं भी थीज थेवनीन इसे बोलते हो आर टी एच आर थेवनीन इसे ओपन सर्किट बोलते हैं तो दोस्तों इसे कोई equivalent circuit दिया है इसको हम मतलब एक बोल्टे सोर्स और एक रेजिस्टेंस में बदल देते हैं तो ऐसा क्यों करते हैं इस लोड रेजिस्टेंस में हमको करेंट निकाली है आई ठीक तो करेंट तो हम दोस्तों इसे निकाल सकते हैं मैस निकाल सकते हैं के वियल लगाकर निकाल सकते हैं तो यहां पर पहले और यहां पर 6 ओम था और कि और लोड रेजिस्टेंस को चेंग कर दिये मानली जी की 4 वोल्ट कर दिये तो इसमें करेंट कितना आएगा तो दोस्तों यहांसे स्वरू करेंगे पुरा टोटल रेजिस्टेंस निकालेंगे फिर दुबारा सॉल्व करना पड़ेगा इसलिए ह और यदि थ्योनिन थेयरम में इसमें करेंट एक बार हमने निकाल लिया मतलब थ्योनिन निकाल लिया तो करेंट इसमें कितना भाएगी भी टी एच अपान आर्टी एच प्लस आरेल यदि लोड रिजिस्टेंस 6 ओम है 6 ओम रख देंगे जैकी 4ओम है तो बार बार ना निकालने पड़ेंस लिए स्जिवानिन थेयरम करेंच करेंट निकाल लेते हैं तो तो लोड रिजिस्टेंस हमेसा बदलता रहा है इसलिए थ्योनिन थेयरम का प्रयूक किया जाता है कि अब और हमारे पbow追mont है कि निकाले कैसे मतलब सरकिट में चेंज कैसे करें करें कि इसकी नियम है कोच कि नोटबुक लेकर लिख लिख लिजएगा यह नियम पता रहे हैं है पहले नियम्ज है कि जितने भी सरकीट में बोल्ति सोर्स है उसे 40 का मतलब दोस्तों कि इस बोल्टि सरोर्स को हटाके लाईन को मिला दें और चीटने भी करेंट सोर्स है उससे ओपन कर दें जैसे माली जी कि यहां पर एक करेंट सोर्स भी जुड़ा हुआ हुआ है है तो इससे ओपें सके कर दें और लोड रजिस्टन्स को निकाल दे जो पहला सरकुट दिया है उसे हम थेवनिंट एक्वेलेंट सरकुट में बदलने के लिए हमको सबसे पहले लोड सर्कुट कर देते हैं अब चलिए देखिए उठ्क्यों सर्कुट बनाते हैं इस वाले का जितने भी बोल्टे सोर्स हैं दोस्तों यहां पर बीवन एक बोल्टे इसको क्या करें सौर्ट सर्कुट ठीक और रेजिस्टेंस को ऐसा ही लेक लेंगे फिर घीटू बीटू को भी तो अब मैं आट जाए यह अगा थिक करेंट राइस लिए कर देंगे और याल को निकाल लेते हैं अब देखें अब देखें यह आपका आरवन यह आर टू यह यह आर्टू आर्टू यह आर्थ्री कि यह आर फॉर और यहां पर लोड रेजिस्टेंस को क्या कर देते हैं फिर देखिए दोस्तों क्या करते हैं और इन ए और बी के बीच जो बोल्टेज होता है इसे भी एबी इसी बेउलते हैं भी थेवनीन मतलब भी ए माइनस भी बी थेखिए निकाल लेंगे तो आपका क्या होगा भी थेवनीन हो जाएगा अब बी तो निकालने के लिए कुछ भी कोई प्रस्मास अपना सकते हैं सबसे पहले सर्कूट जैसे माली सबसे पहले सर्कीट यह दिया गया है उसको क्या किये लोड रिजिस्टन को हटा दिए ठीक इसके वाद क्या बन गया हमारा क्या बन जाएगा यह वाला बन जाएगा कर देंगे और फिर करेंट सोर्स को ओपन सर्किट काम खतम फिर लोड रेजिस्ट्रंस को सबसे पहले हटाते हैं अब a बीच में बोल्टेज निकालेंगे और वह जो बोल्टेज आएगा क्या हो जाएगा आपका भी थें यह भीट हैँ प्यम्हाइब निकालेंगे कैसे तो इसे हम नोडल लग्या निकाल सकते हैं मैस्वारेंस अनिकालना कोई भी मेथड अपना के हमको भी अब निकालना है अब बात आती है कि आटी-एच कैसे निकालेंगे आटी-एच आटी-एच भी इन दोनों बिंदू के बीच और अब इसकल टू और टी-एच ठीक मतलब रोड रजिस्टेंस को हटाया करके जो पॉइंट बनता है इन दोनों पॉइंट की बीच में इक्वेलन रजिस्टेंस निकालेंगे वह आपका क्या हो जाएगा आर टी-एच आब निकालेंगे कैसे दोस्तों जिसको तो जब हमारा भी टी ये चाजाएगा आर टी-एच आजाएगा तो इक्वेलेंट सर्क्रीट क्या बन जाएगा इस तरह अब का लोड पहले से दिया रहेगा ठीक अब इसमें कितना फ्लोगी आई इसका लटू अपान र्टीएच प्लस लिए अब आई रहेल को बहले कुछ भी हो हम इसा करेंट यहां से निकालते रहेंगे आपर रहेंगे तो अब दोस्तों इस पर हमें कोस्चन करते हैं जिससे अ आते हैं जैसे माली यहां पर हमको आटीस निकालना है एक बी निकालेंगे तो आरवन अर्टी के आप पार लेल और से इसमें थोड़ा से पता देते हैं आरवन अर्टी पारलेल ठीक इसके बाद आर्टी हो जागा सिरीज में फिर टोटल का पारलल यह आपका हो जागा आटीएच यहां पर रिफ्रेंस पाइंट पर निकालेंगे चलिए कोश्चन करते हैं उस पर आपको क्लियर हो जाएगा यह दिखें जो इसे यह आपको एक कोश्चन दिया गया है अब हमको पूछ रहा है कि 6 ओम रजिस्टेंस में कितना करेंट प्रवाहित होगी हम भाई थ्योनिन मेथड थ्योनिन थेनों से बताईए तो इस तरह से नोडल निकाल सकते हैं करेंट को लेकिन हमको थ्योनिन से बताना है बतलब यहां पर शीख सो में तो कभी 4 ओम रख देग वी के अच्छा थियोनिल से एक बार निकाल लिए जा है तो सबसे पर्ले क्या करते हैं रोड ब्रेश्टेंस को हटा देंगे झाय जो पूर ओम कर देंगा तो डूर्ट कर देंगे ओपन कर देंगे तो यह आपका वह एक पो एक यह पाव यह बी क्यों कि लोड रेजिस्टर्स को अटा देते है अब फिर यहां पेसे निकालेंगे हैं अब कैसे निकालेंगे अब हमगे इसमें 430 की में नेते prataism निकालेंगे बीटीएच सबसे पहले आटीएच निकालेंगे तो दोस्तों अब आटीएच निकालेंगे ठीक आटीएच सबसे पहले अब आप दोस्तों एक बार नियम कर रिविजन कर देजिए कि सबसे पहले कोई यदि सर्कृट दिया रहेगा तो लोड रेजिस्टंस को हटा देंगे लोड रेजिस्टेस हटाने के बाद यदि हम RTS निकालने जा रहे हैं तो जितने भी बोल्टे सोर्स है उसको short circuit कर देंगे और current इन्टो 4 अपन एट प्लस 4 32 एट एंट फूर 12 फिर 32 बाइट जा फोर थी जा ठीक 8 वाइट ट्री ओम एट बाइ थ्री ओम इधर आगे और प्लस टू किसमें प्लस टू सिरीज में एट बाइ थ्री प्लस टू ओम एट बाइ आर्टि यह चाह गया आपका एट बाइ थ्री प्लस टू ओम ठीक केतना हो जागा कि फोर्टीन बाइ थ्री कि यह हो जागा आपका फोर पॉइंट सिक्स सिक्स ठीक कर देंगे ओपन कर देंगे इस तो इक्वेलेट सरक्यूट के कैसे बन जागा तो इस तरह से बनेगी ऑप फोर्टी टू ऑप फोर्ट एटों रजिस्टर इसके बाद फिर कि अटों रजिस्टर के बाद क्या लगा है फोर ओम वीडियो पास करके देख लिजेगा थर्डी ओम अंद तक दोस्तों जरू के लिए अटी के लिए बता रहा हूं और इसके फिर सिक्स्वाम को ओपन कर देंगे कि टू ओम रिजिस्टर कि अब अब यहां पर ए एंड वी हमको क्या निकाल बीटी एच तो सबसे पहले क्या निकालते हैं नोडल लेस्ट लगाते हैं पर एक रिफरेंस पॉइंट करेंगे तो यहां के बॉल्टिस केता हो जाएगा जीरो बॉल्ट ठीक और फिर करेंट देखें देखें तो यहां से निकलके 42 बॉल्ट ज्यादा है 42 बॉल्ट ज्यादा है और 30 बॉल्ट का में तो करेंट इधर जाएगी करेंट इधर तो जाएगी नहीं कि यहां वापस कै प्लस माइस टो प्लस जाएंगे तो क्या होगा 42 42 प्लस होगा माइनस एट आई ड्रॉप माइनस 4i माइनस 30 क्योंकि प्लस टो माइनस 30 इसकल टो जीरो तो यहां से दोस्तों सॉल्व करेंगे तो आई को वेल कितना आगी 8 i प्लस 4i 12 i 42 माइनस 30 इसको टो टोटो तो टोटो टोटो जब वन एंपियर करेंट आ गई आफ देखें दोश्तों करेंट इसमें कितनी आगई इस डारडियर में ठीक अब यहां से देखें नोडल अनर्सिस लगाते हैं जीरो से चलते हैं रिफ्रेंस पॉइंट मानते हैं नोडल एनरसिस का दोस्तों एक वीडियो में बना चुका उसको जरूर देख लेज़ेगा जहां पर मेरा चैनल उसके क्लिक करिएगा तो अब सारी वीडियो आ जाएंगी जहां पर की टू सक्सेज लिखा है फिर इधर से च चलेंगे यहां कितना बोट जीरो यहां तक जीरो फिर अब देखिएगा से यहां तक चालते भीजे तक पहुंस जाएंगे जीरो उपर पहुचेंगे माइनस टू प्लस थर्टी फिर माइनस टू प्रस के करन्ट इस डारेक्शन फ्लो रही है जा रहे हूं अपोजिट हम लोग फॉर एंटू पॉर एंटू वन प्लस फॉर एंटू वन इसकल टू भी यह एक वैलू कितने आगे दोस्तों भी एक वैलू आगे आपकी 34 अब भी भी निकालने के लिए इस यह जाएगी इसे फ्लो जाएगी फिर क्या करेंगे जीरो अब कि अपोजिट जा रहे हैं तू इन्टू अपोजिट आगें तो प्लस हो जाएगा टू इन्टू थ्री पाद लिए टू इन्टू आई स्कल टू भी वी कितना हो जाओगा शिक्स बॉल्ट अब देखे जो भ एकि बैलू आगई है आपकी 34 बॉल्ट डीवी की बैलू आगई 6 बॉल्ट वी ए बी निकालना लिए बी मतलढ व्योटी एच ब्यूटी एच चिस्कृट्ट व्या मैंनस भी इब आप देखिये दोस्तों कि आप शेल चेल तो फीए माइनस भी वी थ्योनेन दोस्तों याद दिला दे open circuit voltage भी बोलते हैं अब्जक्टी question जब मैं आरके राजपुत का कराऊंगा चेरी complete हो जाने के बाद तो टोटल question आएंगे सामने तो वी ए इसकल टू आपका है 30 volt वी वी है आपका 6 volt कितना आगया आपका 28 volt वी थेवनीन आगया आपका 28 volt और आर थेवनीन आया है आपका 4.66 ohm अब equivalent circuit बना लेते हैं आपका equivalent circuit क्या बना है ब्टी एच र्टी एच लोड फिल्ड लगा देते हैं लास्ट में ठेक ब्टी एच कितना आएगा दोस्तों 28 volt VTH भी थेवनीन आया open circuit voltage र्टी एच कितना आगया 4.66 ohm आर रेयल लोड कितना दिया गया था 6 ohm 6 ohm में current निकालनी थी current कितना प्रभाइत होगी इस current में मान लिजे आई प्रभाइत होगी सब्सक्राइब कितनी है कि ब्यूटी एच अपान दोन सीरीज में आटी इस प्लस आर रेयल ब्यूटी एच की बैलू कितनी है करेंट आ जाएगी आपकी 2.66 amp क्यार्गूलेटर कर लिजाए तो दोस्तों अब आपको आई आ गई अब यहां पर यदि यह लोड रेजिस्टेंस को चेंज कर देते हैं मतलब कि यहां पर फोर ओम कर रिजिस्टर लगा दिया लगा दिया लगा दिया जाए तो कितना देंगे जिक्स के अस्तान पर दोस्तों थेवनीन थेरम आपको अधी कम्प्लीट समझ में आ गया होगा इस वीडियो में और यह दि दोस्तों वीडियो आपको पसंद आ है तो ज़रूर इसे लाइक करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए और दोस्ते अगला और एक लेक्चेर और होगा इस नेटवर्क थियर्म में कंपनसेशन थियर्म रिसीव प्रोसिवटी थियर्म मिल्मान्स थियर्म फिर इसके बाद आरके राजपुत की कि हम सिक्यू स्टार्ट करेंगे और रेगुलर वीडियो अपलोड करते रहेंगे अपलोड लगतार पढ़ाई करते रहें धन्यवाद दोस्तों